मेरे सभी साथियों को नमस्कार। आज 10 सितंबर को World Suicide Day है, तो आप सभी से बात करनी थी, तो आज ये सीधी बात, लाइव बात करने मैं यहाँ पर आया हूँ मेरे Facebook पेज पर, और हो सकता है बाद में ये वीडियो मुझे आप सभी को यूट्यूब पर भी दिखाई दे। तो दोस्तों, बात कुछ ये है कि आज World Suicide Day पर हम बात करेंगे कि हमारे माइंड के कुछ ऐसे विचार के बारे में जो होता है हमें खुद के ख़त्म करने के बारे में, जिसको हम सुसाइडल आइडिएशन भी कह सकते हैं, सुसाइडल थॉट्स हम उसको कह सकते हैं। तो ये जो थॉट्स होता है ये बहुत सारी परिस्थिति में जनरेट होने लग जाता है। बहुत सारे इसके कारण होते हैं, बहुत सारे उन कारणों को जब हम अच्छे से देखते हैं तो इसके निवारण भी हमें समझ में आते हैं। और इसी वजह से हमें जो इस वर्ष की जो थीम है वो ये कहती है कि Creating Hopes Through Actions, कि हम ऐसा क्या करें कि suicide यानी आत्महत्या, जो कि इस दुनिया में बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, कर रहे थे और आगे भी करेंगे, उस आत्महत्या के अंदर हम सुधार करें, हम उस आत्महत्या के अंदर, आत्महत्या में कमी आए और हमें पता चले कि कौन लोग है जो अभी ऐसे कदम उठा सकते हैं, उनका हम ज़्यादा से ज़्यादा पता लगाएं। तो ये कैसे पता लग सकता है और ये समस्या कितनी गंभीर है, इसके बारे में हम एक छोटा सा ये लाइव है। तो सबसे पहली जो चीज़ है कि चीज़ें गंभीर कितनी हैं, वो ये है कि रिसर्च कहती है कि हर एक 40 सेकंड में एक आत्महत्या हो जाती है। हर चौथे सेकंड, हर चौथे सेकंड कोई ना कोई इंसान जो है वो आत्महत्या की कोशिश कर रहा है, यानी प्रयास कर रहा है अपने जीवन से दुखी होकर या किसी भी वजह से या किसी बीमारी की वजह से, जो मानसिक बीमारी हो सकती है उस वजह से। ये जो आत्महत्या की जो समस्या है, ये जो देश गरीब होते हैं, जो विकासशील देश हैं, हम अपने इंडिया को ले सकते हैं, उन देशों में बहुत ज़्यादा होती है। और हमारे देखा जाए तो कीटनाशक की वजह से जो आत्महत्याएं हैं वो बहुत ज़्यादा हो रही है और रिसर्च कहती है कि ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, इसका अगर हम किसी बीमारी से इसको जोड़कर देखें तो डिप्रेशन नाम की बीमारी होती है। डिप्रेशन एक मन की उदासी सामान्य सी वैसी नहीं, कुछ बहुत गंभीर उदासी मन की, जिसके अंदर एक इंसान को ऐसे विचार आने लग जाते हैं कि मेरा इस ज़िंदगी में, इस दुनिया में कोई नहीं है, मैं इस दुनिया में अकेला हूँ, मेरी कोई मदद नहीं कर सकता और मैं इससे बाहर नहीं निकल सकता, जो जीवन है वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा कठिन हो गया है। तो ऐसे विचार उसको आने लग जाते हैं और इस विचारों की वजह से उसका पूरा जो जीवन है, उसको जो दुनिया है वो ऐसे चश्मे से उसको दुनिया दिखने लग जाती है जो चश्मा उदासी भरा होता है, किसी काम को मन नहीं लगना। तो ऐसी जो पूरे जो एक लक्षण होते हैं वो इतने ज़्यादा लक्षण होती हैं कि वो अपने खुद का काम या जो उसका जो जो प्रोफेशन है वो या खुद का काम वो नहीं कर पाता। तो ये एक डिप्रेशन नाम की बीमारी होती है जिसकी जो कि 50 से लेकर 75 और 80 परसेंट तक आत्महत्या, यानी 100 लोग आत्महत्या की वजह से अगर अपनी ज़िंदगी को गंवा रहे हैं तो उसमें से 50 से लेकर 70 लोग इस बीमारी की वजह से गंवा रहे हैं। और साथ में नशे की जो लत है जो कि यूथ में बहुत ज़्यादा हो रही है, उसकी वजह से वो इतने परेशान हो जाते हैं, इतने निराशावादी उनके अंदर विचार आने लग जाते हैं अपनी ज़िंदगी से कि मैंने तो इस जीवन को ख़त्म कर लिया। कि नशा जो है उनको इतना परेशान करता है कि वो आत्महत्या का शिकार होना लग जाते हैं। ये भी रिसर्च की बातें हैं। तो आइए हम जानते हैं कि कुछ ऐसे ऐसी चीज़ों को जो चीज़ें जुड़ी होती होती है उस इंसान से जिसके अंदर विचार चल रहे होते हैं आत्महत्या के, कि क्यों ना मैं इस ज़िंदगी से छुटकारा पा लूँ, क्यों ना मैं इस ज़िंदगी से बाहर निकल जाऊँ। तो ऐसे कौन से कुछ लक्षण होते हैं इसके बारे में हम अभी बात करेंगे। तो दोस्तों, ख़ास तौर पर एक ये लक्षण होता है कि कोई वो जो इंसान है वो काफ़ी टाइम से अगर वो किसी मानसिक समस्या से पीड़ित हो या किसी नशे की समस्या से पीड़ित हो या फिर उसके दिमाग में किसी ऐसे विचार चल रहे हो, तो वो अपने दोस्तों को, ख़ास तौर पर वो अपने दोस्तों को इसके बारे में कहीं न कहीं पर कुछ किसी न किसी बात बोलते हुए उसके मन से कुछ उसके अपने आप कोई ना कोई ऐसी बात निकल जाएगी। जैसे कि कि मैं अगर मर जाऊं तो ठीक रहेगा क्या, मैं इस जीवन को ख़त्म करना चाहता हूँ, या मैं इस, इस ये जीवन बहुत मुश्किल है। तो ऐसे जो शब्द हैं वो आने लग जाएंगे। इससे आप आइडिया लगा सकते हो। वो ऐसी चीज़ों को इकट्ठा करने लग सकता है जो चीज़ें बहुत ख़तरनाक होती है, जैसे कीटनाशक, जैसे रस्सी, रस्सी को लेके आना, या फिर ऐसी चीज़ें जिससे कोई जहर हो जो कि चूहे ख़त्म करने की जो दवा है, वैसी चीज़ें। वो कुछ अलग थलग सा रहेगा, उसके जो नॉर्मल जो दोस्त थे उनसे वो अलग रहेगा, अलग रहने की वो कोशिश करेगा, उनसे ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं होगा, उनसे ज़्यादा बात नहीं वो होगा।
उसके जो कि उसका जो मन है उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिलेगा। कभी बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा, कभी उदासी दिखेगी, कभी वो अपने आप बिना बात के रोने लग जाएगा। और वो ऐसा भी, वो गुस्सा जब आ रहा है तो वो ऐसे भी कह सकता है कि उसको ख़त्म कर देना या फिर किसी दूसरे इंसान को मारने के बारे में भी वो सोचने लग सकता है। एकदम से कोई ऐसा नशा करने लग जाना जो पहले उसने नहीं किया, या फिर नशे की जो डोज है उसको वो एकदम से बढ़ा देना। कुछ ऐसी एक्टिविटी करना जैसे बहुत तेज़ बाइक चलाना या फिर गाड़ी बहुत तेज़ चलाना, सड़क के बीचों बीच चलना या फिर ऐसी कुछ हरकतें करना। अपनी वस्तुओं की या फिर अपनी जो प्रॉपर्टी है, अपनी जो काम की चीज़ें हैं, उनकी वो परवाह करना छोड़ देना, वो अपनी जो प्रॉपर्टी से ही निकल जाना या उनकी परवाह करना वो छोड़ देना। वो कुछ लोगों से जो उसके बहुत ख़ास है उनको इशारों ही इशारों में कुछ ऐसी बातें कह देना कि अब बस मिले हैं, अब पता नहीं आगे कब मिलेंगे, इस प्रकार की चीज़ें। वो उसके व्यवहार में कुछ ऐसा बदलाव होना जैसे वो लगा कि कहीं वो अपने आप में खोया हुआ सा रहता है, कुछ सोच रहा है, कुछ जैसे मान लो कोई प्लानिंग चल रही है, उसके सामने कोई इंसान बैठा लेकिन उससे वो बात नहीं कर रहा, वो अपने आप के अंदर खोया हुआ है, वो कुछ एक चिंता में डूबा हुआ है, वो गहरी उदासी में उसका जो मन है वो डूबा हुआ है। तो कुछ ऐसी जो चीज़ें थी जो मैंने आपको ये बताई कि ये ऐसे कुछ लक्षण हैं जिन लक्षणों को जो है हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मीडिया का भी इसके अंदर एक बड़ा रोल होता है कि मीडिया का कुछ इस प्रकार से रोल होता है कि जैसे मान लो किसी ने suicide किया हो और उसने कैसे किया, क्या किया, क्या सोच रहा था, क्या परिस्थिति थी, अगर उसको बहुत डिटेल में मीडिया कवर करती है और बहुत ही ज़्यादा उसका प्रचार करती है, और ख़ास करके जैसे अभी जो हो रहा है कि जो खास करके कोई ऐसा कोई इंसान हो जो कि काफ़ी प्रचलित हो, मान लो कोई बॉलीवुड की कोई सेलिब्रिटी हो, तो वो अगर प्रचलित हो और उसका अगर वो प्रचार करती है तो बहुत से लोगों के दिमाग में अभी वो विचार था, तो वहाँ से उनको आइडिया मिल सकता है, वो उस पर चल सकते हैं और वो अपने जीवन को ख़त्म कर सकते हैं। इसलिए मीडिया का भी इसमें जो ध्यान रखना है वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है। ऐसे suicide बहुत होते हैं, रिसर्चेज कहती है कि ऐसे होते हैं और इनको कॉपीकैट suicide कहते हैं। तो दोस्तों, आज World Suicide Day पर इस छोटी सी वार्ता में आप सभी के साथ में काफ़ी चीज़ों की जो बातें चीतें थी जो मैंने आपसे करनी थी, तो अभी वक्त इस वक्त मिल पाया, अब क्या करें। तो अगर आप या आपका कोई साथी किसी भी प्रकार की मानसिक स्थिति से गुजर रहा हो जो आपको परेशान करती हो, आपके मन को वो विचलित करती हो, आपकी नींद में परेशानी करती हो, आपके मन को बहुत ही बड़ी उदासी में लेकर जाती हो, आपके काम धंधे सही ढंग से नहीं चल रहे हो, आपको किसी चीज़ में इच्छा नहीं हो रही हो, तो आप हो सकता है कि डिप्रेशन का शिकार हो हो सकता है चिंता विकार से ग्रसित हो, आप अपने नज़दीकी मनोचिकित्सक को ज़रूर दिखाएँ। इसी शब्दों के साथ में कि आज इस 10 सितंबर को world suicidal suicide prevention day पर, विश्व आत्महत्या प्रतिरक्षा डे पर आप सभी को, आत्महत्या रोकथाम दिवस पर आप सभी को यही संदेश कि इस वीडियो को औरों तक पहुंचाएँ। आत्महत्या से जितने लोगों को हो सकता है उतने लोगों को बचाने की कोशिश करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।